नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका हमारे यूटूब चैनल इंजिनियर गुपल पडिल पर फ्रेंट्स आप लोग के लिए वेकेंसी लेकर आया हूँ जो डिपार्टमेंट ओफ एटोमिक एनर्जी से लेटेड है और यह वेकेंसी आई है डिरेक्ट रेट ओफ पर्चेस स्टोर ठीक है डिपार्टमेंट एटोमिक एनर्जी का है जो अनुसक्ति नगर मुंबई के लिए ठीक है और इसमें वेकेंसी है और देखें इसका लास्ट डेट फॉरम अप्लाई करने का 27 दिसंबर 2020 तक ठीक है 27 दिसंबर 2020 तक अगर आप लोगों ने इस फॉरम को अप्ल will के खाए लोगन से मच थो घ्रनगर्यटे माइन फirieकेंस सब्सार है और इसको अब्जेक्टि तेस्स लेग और लेवल टू टेस्ट जो जो अस्तेंके लिए उनके लिए स्कील टेस्ट होगा फ्रेंंच और इसका जो देखेंगे इंपरी dedicate यानी सみっ करिठेरिया है हो बेस्ट ऊन 40 पर्सेंट बेटे बनेगा फ्रेंच के लिए पोस्ट का नाम है अस्ट्रेनोग्राफर grade 3 और यह group C का post है यह भी non-gaggeted post है ठीक है और इसमें vacancy जेनरल वालों के लिए 2 post OBC वालों के लिए 1 post एवं SC वालों के लिए 1 post है ठीक है और इसमें total seat है 4 ठीक है friends और इसका qualification देखते हैं qualification होना चाहिए matriculation और equivalent minimum 50% के साथ ठीक है और जो अस्ट्रेनोग्राफ है यानि आपका 80 बढ़ प्रती मिनिट होना चाहिए इंगलिस में और 30 बढ़ सोरी और typing speed भी लेगा 30 बढ़ प्रती मिनिट ठीक है friends और आपका age limit रखा है 18 साल minimum और maximum 27 साल और जो है OBC, SC, ST वालों के लिए वो सब छूट मिलागा age में ठीक है friends और इसका हम लोग mode of selection देखते हैं level 1 जो test होगा उसमें objective टेस्ट होगे और जो level 2 टेस्ट होगा उसमें अस्टेनोग्राफिक आपका skill टेस्ट होगा और इसमें भी है पहले जैसा जो अस्टेनोग्राफर grade 2 का उस्टा उसी तरह के इसमें criteria है merit के लिए based on 40% level 1 यानी 40% level 1 का आपका add करेगा और 60% आपका level 2 का और इसको आपको add करके आपका final minute होगा ठीक है फ्रेंड्स अब हम लोग आगे देखते हैं पोस्ट और यह पोस्ट है अपर डिविजन क्लप UDC के लिए ठीक है और यह भी non-gadgeted पोस्ट है ग्रूप C का और इसमें UR वालों के लिए 1 seat है OBC वालों के लिए 2 seat ST वालों के लिए 1 seat और टोटल है 5 seat ठीक है फ्रेंड्स और इसका भी qualification देख लेए था हम लोग इसका qualification है minimum degree होना चाहिए ठीक है minimum 50% अंगों के साथ आपको graduate होना जरूरी है minimum 50% अंगों के साथ और इसमें desirable मांग रहा है फ्रेंड्स 30 बड़ प्रती मिनट आपको टाइप राइटिंग चाहिए यनि टाइपिंग होना चाहिए इंगलिस में ठीक है और knowledge हो computer data processing और इसका भी age limit है 18-27 और इसका mode of selection देखते हैं इसमें दो टेस्ट होंगे फ्रेंड्स एक objective टाइप टेस्ट होगा ठीक है और देखिए इसमें implement के लिए नि मेरिट जो बनेगा आपको ओनली फोर लेवल टू लेवल टू का जो टेस्ट होगा उससे आपको मेरिट बनेगा और लेवल वन का जो टेस्ट है वह सिर्फ क्वालिफाइंग यानि स्क्रिंग लेवल का है ठीक है फ्रेंड्स असिस्टेंट या जूनियर अस्टोर कीपर और इसमें वेकेंजी बहुत फ्रेंड्स है इसमें वेकेंजी अधीक है उन सबसे सी वालों के लिए नौ सीट है इस्टी वालों के लिए फोर सीट है ओभी सी वालों के लिए सेवेंटीन सीट है जेनल वालों के लिए ट्वंटी सेवन और इडल्स यानि एकनोमिकल बीकली सेक्शन में जो आते हैं यानि जेनरल में जो एक नया उत्ती हुआ था जो दन दस परसेंट सरकार ने इसको आतरी है मिनमूम ग्रेज़ुएट इन साइंस ठीक है ग्रेज़ुएट इन साइंस वित 60% में माक्स होना चाहिए और फिर कॉमर्स ग्रेजट के हैं यानि ओनली शिर्फ जो साइस्छ जो अप्लाइग कर सकते हैं और और पोच्ट जो दिप्लोमा किये हुए मेकेनिकल में, इलेक्ट्रिकल में, इलेक्ट्रोनिक्स में, कम्वेटर साइंस में, और मिनमों आपका अंक 60% होना चाहिए, ठीक, फ्रेंट्स, तब इस फोरम के लिए आप लोग अपलाय कर सकते हैं, नहीं, और इसका भी एज लिमिट है, 18 से 27 साल, ठीक है, और इसका आम लोग मोड अफ सेल एरिया है, वो सिर्फ लेवल टू के टेस्ट से होगा, और लेवल वन का टेस्ट है, जो सिर्फ आपको स्क्रिनिंग के लिए, यानि क्वालिफाय करना है, और लेवल टू का जो टेस्ट होगा, वो डिस्क्रिप्व टेस्ट होगा, और उसी से आपका मेरिट बनेगा, ठीक ह हम लोग आगे देखते हैं इसका एक और पुस्ट शोरी देख है कि आगे देखते हैं लोग यसका देखिए जो से लेवर से फ्रेंड्स लेवल वन स्क्रीन टेस्ट ठेक है लेवल वन का जो टेस्ट है रितेन इंग्जावेशन फोर अस्ट्रेनो ग्राफर टू स्क्रेनोग्राफर टूर्थ पर थिरी एंड यूडी से वालों के लिए तो उनका जो लेवल टेस्ट होगा उसके लिए 200 मार्क्स के एक्जाम होंगे ठीक है इसमें आपको इंग्लीज जेनल नौलेज जेनल इंडिजनेंस रिजनिंग एंड एप्टिट्यूट होगा यानि मैध आपको दो घंड का समय मिलेगा और जो डिस अबलिटी यानि बिकलांक या दिव्यांग अस्टूनेंट है उनके लिए 40 मिन्स एक्ष्टा मिलेगा ठीक है आगे देखते हम लोग और जो जूनियर कलर्क वाले हैं जूनियर परसेस अस्टिशनेंट या जूनियर अस्टोर कीपर उनके लिए लेवल वन का जो दिया हुआ है उनके लिए भी दो घंडे में 200 नमर का कोश्टन आएगा फ्रेंड्स उनको पांच सेक्शन में कोश्टन पुछे जाएंगे जेन इंटिलिजिस रिजिनिंग एंड इन साइन्स फिर मैत का भी आएगा जेनल नौलेज आएगा और जेनल कंप्यूटर नौलेज ठीक है फ्रेंड्स उसके लिए भी दो घंडे का समय मिलेगा और जो डिस एबिलिटी स्टुजेंट्स हैं उनके लिए 40 मिन्स एक्स्ट्रा इसके आधा कि सफ्रेंडि पेपर होगा उसके लिए और इसमीन होते घंटे का समय मिलेगा और जो डिस एबिलिटीए स्टूएंट्स आउन्ट है उनको इसक्actor मिलेगा ठीक है है और शलों आज जाखते हैं फ्रेंट इसका सब्सक्राइब कब होगा और कहा ओगा कि शुक्ति एसक्ताइब करेदद भोद सुआ है परने और इसका देखिए हम लोग देख लेते हैं इसका मुंबै में होगा एकโ rapport मुंबई में होगा और फिर जो level 1 और level 2 के exam है वो तिर्फ दोनो साथ में होंगे एक ही दिन में होंगे ठीक है फ्रेंट्स दोनो exam एक ही दिन होंगे और फिर जो भी एक्स्ट्रा आपको जानकारी चाहिए तो आप लोग comment box में comment करके कर सकते हैं जो आपको जानकारी चाहिए अगर आप लोग चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब करें ठीक है और वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों आरों में सेयर करें ठीक है फ्रेंड्स थैंक यू फ्रेंड्स